जी दोस्तों, मैं हूं ISHAQ अब्बासी और आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश सेलेक्टिव जो हमने ADP में रखी है, यानी Short Narrative Fiction या शॉर्ट स्टोरीज़, उनके हवाले से बात करने जा रहे हैं। और आज की वीडियो में हम स्पेशल उन क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो कि मल्टीपल चॉइस होते हैं, यानी MCQs टाइप। और जितने भी यहाँ पर क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे ये बहुत ही अहम और इम्पॉर्टेंट है पेपर के हवाले से। उम्मीद है दोस्तों ये MCQs आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। तो दोस्तों सबसे पहले हम पहले MCQs की बात करते हैं। Why do the watchman guard the artist? तो वॉचमैन जो होते थे वो आर्टिस्ट की निगरानी क्यों करते थे? तो इसका सही ऑप्शन बी है, to make sure he does not eat. वो इसलिए इसकी निगरानी करते थे कि कहीं ये कुछ खाना तो नहीं खा रहा। तो अगला जो हमारे पास ऑप्शन है, how long is the hunger artist usually allowed to fast before the impresario stop him? तो ये कितना अरसे तक जो रोज़ा रख सकता था? फोर्टी डेज तक वो रख सकता था। Why pretends to banter with the artist? तो इसका जो सही ऑप्शन है सी ऑप्शन है, the manager. और इसी तरह अगला जो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है वो पूछा गया कि what happens before the crowd disappears? जो क्राउड है, जो लोगों का हजूम था, उनके इधर उधर होने से पहले क्या वाक़या हुआ? तो जो हंगर आर्टिस्ट होता है वो आखिर में मर जाता है, उसके बाद जो क्राउड होता है वो फिर वहाँ से चला जाता है। After the artist fires his manager he signs on with, तो जब इसे इसका मैनेजर जो होता है वो फायर कर देता है, यानी जॉब से निकाल देता है, तो फिर वो किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है? तो वो एक सर्कस के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है। छठा जो हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन है इसमें लिखा गया है कि what does the hunger artist do when he and the impresario dissolve their relationship? जब इम्प्रेसारियो और हंगर आर्टिस्ट के दरमियान इनके रिलेशनशिप सॉल्व नहीं होते तो फिर वो क्या करता है? वो सर्कस को ज्वाइन कर लेता है। तो ए ऑप्शन इसका ठीक है। Who are specially drawn to watching and talking with the hunger artist? तो हंगर आर्टिस्ट को देखने के लिए ज़्यादातर किस किस्म के लोग आते थे? तो चिल्ड्रन, जो बच्चे होते थे वो ज़्यादा आते थे। What kind of man do the town people usually select to ensure that the hunger artist is no eating during the night? रात के दौरान जो हंगर आर्टिस्ट है वो खाना तो नहीं खाता, इसकी निगरानी करने के लिए किस किस्म के लोगों को टाउन से सिलेक्ट किया जाता था? बच्चर्स वगैरह को, यानी जो कसाब वगैरह होते हैं इनको सिलेक्ट किया जाता था। तो बी ऑप्शन इसका ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन है इसमें बात की गई कि in his final debate confession the hunger artist says that he only fasted because he could never, तो वो क्या नहीं कर सका, उसे किस चीज़ की तलाश थी? तो वो कहता है कि फाइंड फूड ही लाइक्ड, कि वो कभी भी वो खाना नहीं खा सका जिसको जिसे वो लाइक करता था। तो ये इसकी लास्ट लाइन भी है शॉर्ट स्टोरी की। तो आगे टेंथ जो हमारे पास MCQs है इसमें बात की गई कि what does the hunger artist wear, किस किस्म के वो कपड़े पहनता था। तो जो शॉर्ट स्टोरी में मेंशन है वो है अ ब्लैक लियोटेड, और जो इसका सही ऑप्शन यहाँ पर लिखा गया है वो ब्लैक टाइट्स भी है, तो ए ऑप्शन इसका। अब हम ऐसा करते हैं कि नेक्स्ट स्टोरी के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि old man with enormous wings वाली है। तो इसमें जो पहला MCQs है इसमें पूछा गया है कि what is the father Gonzaga attitude towards the idea that the old man is an angel. तो खैर ये जो फादर गोंजगा होता है ये नहीं ख्याल करता कि ये एक एंजल है, तो स्केप्टिसिज्म का शिकार हो जाता है, यानी शक व शुबहात का शिकार होता है ना, इसे वैसे कह देता है कि ये एंजल नहीं है, तो ज़ाहिर सी बात है स्केप्टिसिज्म का ये शिकार हो जाता है। तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है what conclusion do Pollio and Elisenda draw about the man Pollio discover. जो मैन को डिस्कवर करते हैं यानी पाते हैं अपने सहन में दोनों मियाँ बीवी पोलायो और एलिजेंडा, वो क्या ख्याल करते हैं? वो ये ख्याल करते हैं कि ही इज़ एन एंजल, तो वो इसे एंजल तसव्वुर करते हैं। Where do Pollio and Elisenda keep the old man. Pollio और एलिजेंडा जो हैं वो ओल्ड मैन यानी बूढ़े आदमी को कहाँ पर रखते हैं? तो चिकन कॉप में रखते हैं यानी मुर्गियों वाले डब्बे में रखते हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है what does Elisenda decide to do when the crowd grows larger and disorderly. जब क्राउड बहुत ज़्यादा बूढ़े आदमी को देखने के लिए आता है तो फिर एलिजेंडा जो होती है वो क्या करती है, उसके दिल में लालच आ जाता है, फिर वो क्राउड से क्या करती है, चार्ज एडमिशन करती है यानी भी एंट्री फीस उनसे लेती है। तो जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है what is the most remarkable feature of the old man physical appearance. तो जो सबसे ज़्यादा अहम फीचर जो ओल्ड मैन का वो क्या है, तो उसके विंग्स हैं, होते हैं ओल्ड मैन के, तो ये इसका सही ऑप्शन है। और इसके बाद जो लिखा गया है कि unlike the old man what is the spider woman able to offer the crowds of Viking villagers. तो लोगों को, विलेज में रहने वाले लोगों को जो स्पाइडर वुमन वहाँ पर आती है वो क्या चीज़ क्लियरली बता देती है, तो वो एक क्लियर मॉरल मैसेज होता है, वो अपनी स्टोरी बता बता देती है कि मैंने अपने पेरेंट्स को डिसओबे किया था तो इस वजह से मैं एक लड़की से स्पाइडर वुमेन में कन्वर्ट हो गई थी। तो ये एक क्लियर मॉरल मैसेज होता है, लेकिन जो विंग्स वाला जो ओल्ड मैन होता है वो क्लियर मैसेज नहीं दे सकता। तो नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन है why do Pollio and Elisenda decide to host the visitor rather than club him to death as their neighbour suggested. तो ये इनका जो वजह ये होती है कि देयर सिक चिल्ड्रन रिकवर्स, वो बूढ़े आदमी की वजह से इनका जो बच्चा होता है वो रिकवर हो जाता है। What causes the crowd around the old man to डिस्प्रेस। तो क्या वजह बनती है कि जो ओल्ड मैन है वो डिस्प्रेस होता है, यानी भी उस पर लोगों की तवज्जो कम हो जाती है। तो अ फ्रैक शो अराइव्स के एक फ्रैक यानी एक अजूबा उस गली में आ जाता है या उस इलाके में आ जाता है जहाँ पर ओल्ड मैन होता है। तो सारे जो लोग होते हैं उनका जो झुकाव होता है वो फिर नए अजूबे की जानिब चला जाता है। यानी एक लड़की आती है जो कि स्पाइडर वुमेन होती है, सारा उसका जिस्म जो होता है वो स्पाइडर का होता है, सिर्फ चेहरा उस लड़की का होता है। तो खैर इंसानों जैसा होता है। तो नेक्स्ट जो हमारे पास MCQs है, what phrase best describe the kind of the care that Pollio offers the old man. तो किस किस्म के वो जो पोलायो जो है वो डिस्क्राइब करता है कि मैंने उसके साथ जो रहम दिली की है। तो गार्डिंग एंड लिमिटेड, वो उसका ख्याल तो करता है लेकिन लिमिट करता है, क्योंकि उसने बूढ़े आदमी को मुर्गियों वाले पिंजरे में रखा हुआ है, तो इसलिए वो गार्डिंग यानी उनकी हिफाजत तो करता है, ख्याल तो करता है लेकिन लिमिटेड करता है। तो ये वाला ऑप्शन ठीक है, यानी ए ऑप्शन। यहाँ पर ट्वेंटी हमारे पास MCQs है, what is the nature of the Elisenda relationship with Pollio. तो नेचर क्या था एलिजेंडा का, यानी इनका आपस में रिलेशनशिप क्या था। तो दोनों मियाँ बीवी थे, she is Pollio wife. तो एलिजेंडा और जो प्लायो है दोनों कप ऑफ टी, ये शॉर्ट स्टोरी है, उसके हम MCQs को डिस्कस करते हैं। और यहाँ पर Rosemary Fell was shopping in Curzon Street, ये कर्जन स्ट्रीट में एक शॉप होती है, वहाँ पर क्या करती है कुछ ए, कुछ चीज़ खरीदने के लिए। The price of the little box of Rosemary Fell bought was, तो इसकी जो प्राइस होती है वो ट्वेंटी एट गिनी होती है। और इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, the meeting of Rosemary Fell and the little girl was like the meeting of the novel by. तो ये एक डोस्टोयेव्स्की के नाम का एक राइटर है, उसके जो स्टोरीज में जिस तरह दोनों की वहाँ पर जो मीटिंग होती है करेक्टर्स के दरमियान, इसी तरह के वो करेक्टर अपनी मीटिंग रोजमेरी फेल जो है वो लिटिल गर्ल यानी भी स्मिथ नाम की जो लड़की है उसके साथ, गोल्ड स्मिथ नाम की, उसके साथ जब वो उसे चाय पिलाने के लिए बात करती है तो ये अपने आप को ख्याल करती है कि मैं भी बिल्कुल उसी तरह के करेक्टर की तरह एक बड़ा काम करने जा रही हूँ। तो नेक्स्ट जो है वो हमारे पास क्वेश्चन है, that dash was the house maid of Rosemary Fell. तो जो रोजमरी फेल के घर में जो लड़की थी जो काम करती थी वो क्या थी, जेन था नाम उसका। और इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rosemary husband Philip said that the beggar girl was, ये जो भीख मांगने वाली लड़की थी यानी जिसको चाय पिलाई जा रही थी उसे क्या कहता है। तो वो अपनी बीवी को बताता है कि ये बहुत खूबसूरत है, प्रीटी है, तो इसलिए वो थोड़ी सी जेलस भी होती है, उसे घर से निकाल देती। Rosemary gave the beggar girl a cash gift of, तो थ्री पाउंड्स उसे देती है।
तीन पाउंड देकर वो रवाना कर देती है लड़की को। Who is the criminal in the Thomas Hardy short story The Three Stranger. अब हम थ्री स्ट्रेंजर्स के MCQs को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहला जो स्ट्रेंजर होता है, जो सबसे पहले आता है, वही यहाँ पर क्रिमिनल होता है, क्योंकि वो आखिर में वही भाग जाता है। What is about the third stranger behaviour that strike the household as odd in the Three Stranger? तो स्टोरी में थ्री स्ट्रेंजर है, तो इसका जो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, how does the second stranger convey his occupation on the party? वो बाय सिंगिंग अबाउट इट, वो गाना गाता है और अपने गाने में ये बताता है कि वो एक हैंगमैन है, यानी फांसी देने वाला शख्स है। तो इसका ऑप्शन बी ठीक है। और इसी तरह who is the constable in the Thomas Hardy short story The Three Stranger? तो जो पचास साल का एक वहाँ पर शख्स खड़ा होता है वो यहाँ पर एक कांस्टेबल होता है। How does the second stranger convey his occupation to the party? तो यहाँ पर ये ऑलरेडी हम सवाल कर चुके हैं। बाय सिंगिंग अबाउट इट, इसके बारे में वो गाना गाकर बताता है। What is the profession of the Eveline lover? अब हम एवलाइन स्टोरी के बारे में बात करने जा रहे हैं। उसका जो एवलाइन लवर का जो फ्रैंक लड़का होता है, यानी भी जो उसका लवर होता है, वो एक सेलर होता है, यानी कश्ती चलाने वाला होता है। What is Eveline holding in her lap as she looks out the window at the start of of Eveline? जब स्टोरी शुरू एवलाइन शुरू होती है तो जो लड़की एवलाइन होती है, इसमें जो करेक्टर होता है उसकी लैप में यानी उसकी गोद में क्या चीज़ होती है? तो उसकी गोद में लेटर्स होते हैं उसकी फैमिली से रिलेटेड, एक भाई का होता है, एक अब्बू का होता है। तो what sound does Eveline hear that reminds her of mother death? क्या चीज़, किस किस्म की साउंड होती है जो कि उसकी वालदा की मौत के बारे में उसे याद करा देती है? तो ग, एक गली में एक लड़का जो होता है वो ऑर्गन बजा रहा होता है। ऑर्गन एक किस्म का बजाने, ये म्यूज़िक क्रिएट करने वाला एक आला होता है। तो ऑर्गन इसका जो सही ऑप्शन है। What did Eveline promise to do before her mother's death? अपनी वालदा की डेथ से पहले वो अपनी वालदा से किस किस्म का प्रॉमिस करती है? तो प्रॉमिस उसका ये होता है कि उसने फैमिली को संभालना होता है, मेंटेन द फैमिली होम, तो घर के सारे हालात को संभालना होता है, ये उसका प्रॉमिस होता है। How does Eveline intend to leave Dublin to elope with her lover? तो डबलिन को छोड़कर अपने लवर के साथ भागने का जो उनका प्लान होता है वो किस चीज़ पर होता है? तो बाय बोट होता है। बोट इसलिए, कश्ती इसलिए होती है कि वो जो फ्रैंक लड़का होता है ना जिसके साथ ये लव करती है, तो वो बजाते खुद एक सेलर होता है, यानी कश्ती चलाने वाला होता है। तो नेक्स्ट हमारे पास जो स्टोरी है वो थ्री क्वेश्चन है और ये भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। अब इसके MCQs को डिस्कस कर लेते हैं। Who ask the question in Three Strangers? King पूछता है क्वेश्चन के, तीन किस्म के क्वेश्चन पूछता है।
तो अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कि why did the king want to the know the answer to these question. तो वो क्यों ये क्वेश्चन जो तीन क्वेश्चन पूछता है वो क्यों इनके जवाब जानना चाहता है? वो इसलिए जानना चाहता है कि वो ज़िंदगी में कभी फेल ना हो, अपने आप को फे, फेलिंग से बचाने के लिए वो इस तरह के क्वेश्चन करता है। तो अगला जो हमारे पास नेक्स्ट जो MCQs है इसमें the bearded man was the, तो ब्रॉडेड मैन जो था वो कौन था जो जंगल में आता है और उसको खंजर भी लगा होता है, ज़ख्मी होता है, किंग्स वॉर्न एनिमी, यानी भी वो किंग का एनिमी होता है। The king in the three question finally decided to seek the advice of the certain, तो किस किस्म के बंदे को क्या वो आखिर में ये नतीजा निकालता है कि अब उसे किसकी एडवाइस सुननी चाहिए, तो वो जंगल में एक हर्मिट यानी एक वाइजमैन रहता है उसके पास जाता है, तो उससे वो सवाल करता है अपने जवाबों को ढूंढने के लिए। तो नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन है द वाउंडेड मैन वाज कौन था, तो किंग था जनाब एनिमी का, इसलिए इसका डी ऑप्शन ठीक है। The hermit was a hermit कौन था, तो हर्मिट जो है वो इसका जो सही ऑप्शन यहाँ पर नहीं लगाया हुआ, तो ओल्ड एंड वीक पर्सन था, ठीक हो गया। तो पहला जो ए ऑप्शन है ये वाला ठीक है, तो आप इसको सही समझिएगा। Who came to the king to answer the question, तो किंग के पास जो किस किस्म के लोग आते हैं जवाब देने के लिए, तो मैनी वाइज मैन आते हैं, बहुत ज़्यादा ज़हीन लोग आते हैं, लेकिन किंग जो होता है वो उनके जवाबात से डिससेटिस्फाइड होता है, तो इसलिए वो हरमट के पास जंगल में जाता है जवाबों को ढूंढने के लिए। तो नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन है, blood was flowing from the bearded man, तो ब्लड कहाँ से निकल रहा था, तो मैंने पहले बताया कि उसके स्टोमिक यानी उसके जो मैदा होता है वहाँ पर खंजर घोंप दिया था बॉडीगार्ड ने, तो वहाँ से खून निकल रहा था। The king sent a an to look after him, तो किंग ने उस ब्रॉडेड मैन के लुक आफ्टर के लिए यानी उसकी देखभाल के लिए किसे वो सेंट करता है, किसे भेजता है, तो एक सर्वेंट को भेजता है। Whom did the king see, king जो है वो क्या चीज़ देखता है, तो एक bearded man coming towards them, बूढ़े आदमी की तरफ, और एक बड़े जिस्म वाला एक शख्स आ रहा होता है बादशाह की जानिब, तो उसको देखता है। डी ऑप्शन इसका ठीक है। हमारे पास जो सेकंड लास्ट यहाँ पर MCQs है, when the bearded man saw that the king was awake he said, तो जब किंग जो होता है वो जब जागता है तो ब्रॉडेड मैन जो होता है वो उसे क्या कहता है, तो वो उसे कहता है फॉरगिव मी, कि मुझे माफ़ कर दो, क्योंकि वो वहाँ पर उसे बादशाह को कत्ल करने के लिए आया होता है, लेकिन बादशाह उसके ऊपर रहमदिली और जस्टिफाई करता है कि उसकी ज़िंदगी बचा लेता है। The king reaction was, king का जो उस वक्त रिएक्शन होता है वो जस्टिफाइड होता है। जस्टिफाइड मीन्स कि वो उस ब्रॉडेड मैन की बात को सुनता है और उसके पिछले जो गुनाह करने के इरादे से वो यहाँ पर आता है वो उसको माफ़ कर देता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अपने दोस्त ISHAQ अब्बासी को अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।